नमस्कार दोस्तों, BYJU'S government exam prep channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम 27 दिसंबर 2020 के समाचार विश्लेषण आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार के प्रमुख आलेखों की हम समीक्षा करेंगे और उसमें प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा से संबंधित प्रश्न भी आपको प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे। हम अपनी पहली न्यूज़ पर आएँ तो ये मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा एक वहाँ की विधानसभा में बिल लाने का प्रस्ताव है और ये धर्मांतरण के एक तरह से विरुद्ध एक बिल है। इसके पहले आप ध्यान रखें कि उत्तर प्रदेश में भी इस तरह का धर्मांतरण विरोधी एक अध्यादेश वहां पर लागू है और इसी कारण से कहीं ना कहीं धर्मांतरण को रोकने के लिए जो विभिन्न राज्यों में कानून आ रहे हैं उनको लेकर एक चर्चा काफ़ी तेजी से बढ़ रही है, क्योंकि माना यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं जो धार्मिक अधिकार जो हमें संविधान के द्वारा संरक्षित हैं उन पर एक तरह से कुछ यहाँ पर प्रभाव पड़ सकता है। तो इसी संबंध में हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं। तो मध्य प्रदेश कैबिनेट का ये जो निर्णय आया है, तो मध्य प्रदेश का जो कानून है मध्य प्रदेश धार्मिक स्वतंत्रता बिल 2020, तो इसमें एक तरह से अगर हम देखें तो ये उत्तर प्रदेश में जो गैर कानूनी धर्मांतरण निषेध अध्यादेश 2020 है उसी से लगभग एक तरह से मिलता जुलता बिल है जो यहाँ की विधानसभा में लाया गया है। अगर हम यहाँ पर देखें तो कानून ये कहता है कि गलत रूप में अगर किसी भी तरह से एक धर्म से दूसरे धर्म में किसी को रूपांतरित किया जा रहा है, खरीद का यानी पैसे के आधार पर, कोई बल का प्रयोग करके या किसी तरह का अनुचित प्रभाव डाल के या किसी भी तरह की जबरदस्ती करते हुए, या अगर हम विवाह या किसी भी ऐसे धोखाधड़ी के माध्यम से कोई भी धर्म का रूपांतरण हो रहा है, एक धर्म से दूसरे धर्म में किसी को परिवर्तित किया जा रहा है, तो ऐसे प्रयासों पर मध्य प्रदेश में रोक लगाने का प्रयास किया जाएगा। यानी एक धर्म से दूसरे धर्म में जो धर्मांतरण हो रहे हैं उसमें जो भी लोग सहायक होंगे या अगर इसे साजिश का हिस्सा माना जाएगा जांच में, तो ये भी एक तरह से निषिद्ध किया गया या इसको रोका गया है। अब धर्मांतरण के लिए जो लोग इच्छुक हैं उनको 60 दिन पहले ही जिला प्रशासन को आवेदन करना होगा। ऐसा नहीं है कि अचानक ही आप धर्मांतरण करके, सामान्यतः हम देखें तो जो केसेस आ रहे हैं उत्तर प्रदेश में वो एक तरह से विवाह को लेकर हैं कि एक धर्म से दूसरे धर्म में विवाह करना है तो धर्मांतरण के द्वारा किया जा रहा है। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर मध्य प्रदेश में कानून व्यवस्था ये दी गई है कि अगर आप धर्मांतरण करना भी चाहते हैं तो आपको 60 दिन पहले जिला प्रशासन को इसकी सूचना देनी पड़ेगी। और अगर धर्म परिवर्तन की सुविधा किसी धर्मगुरु के द्वारा, मान लीजिए किसी भी धर्म के पार पर जो धर्मगुरु हैं जो इस तरह का धर्मांतरण करा रहे हैं, तो वो 60 दिन पहले ही उनको सूचना देनी होगी और उसके बाद ही इस तरह की प्रक्रिया को वो आगे बढ़ा सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो इन अगर 60 दिन की जो अवधि है उसका किसी तरह से उल्लंघन होता है, यानी 60 दिन पहले बिना जिला प्रशासन को सूचना दिए धर्मांतरण होता है, तो 3 से लेकर 5 साल तक की इसमें कारावास और साथ साथ पचास हजार रुपए तक का जुर्माना इसकी व्यवस्था की गई है। इसी के साथ साथ अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और नाबालिग यानी एस सी एस टी और माइनर जो हैं, अगर उनको किसी तरह का धार्मिक रूपांतरण एस सी एस टी और माइनर यानी नाबालिग, उनको अगर किसी तरह का धार्मिक परिवर्तन कराया जाता है और इस मामले में जो भी सरकार के नियम कानून है उनका उल्लंघन होता है तो दो से लेकर दस साल तक की जो कैद है और पचास हजार रुपए तक का जुर्माना इसकी व्यवस्था की गई है। अपने धर्म को छुपाना या गलत बयान देना या किसी भी तरह से परिवर्तित करके ऐसी बात बताना जिससे कि विवाह संपन्न हो और बाद में मान लीजिए कि दो धर्मों के अलग-अलग लोग हैं, उनके बीच में विवाह हो रहा है और विवाह होते समय वो अपना धर्म गलत तरीके से बताएं और बाद में पता चले वो दूसरे धर्म से संबंधित हैं, तो इस तरह की अगर बात सामने आएगी तो वहां पर तीन से दस साल की कैद और पचास हजार रुपए के जुर्माने का प्रावधान है। अगर सामूहिक अगर सामूहिक रूप में धर्मांतरण हो रहा है, जैसे मान लीजिए कि कोई दस, बीस या पचास लोगों का एक समूह है और वो एक धर्म से दूसरे धर्म में जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में पाँच से दस साल की कैद और एक लाख रुपए का कम से कम जुर्माने का प्रावधान है अगर इसे गलत पाया गया। यानी मान लीजिए किसी को आपने धन का या बल का एक तरह से दबाव डालकर एक समुदाय या एक समूह को एक धर्म से दूसरे धर्म में परिवर्तित कराया है, तो ऐसी स्थिति में भी यहाँ पर प्रतिबंध लगाए गए हैं इस मध्य प्रदेश के कानून में। तो दो या उससे अधिक अगर व्यक्ति हैं तो उनको सामूहिक रूपांतरण मान लिया गया है, तो ये भी यहाँ पर एक तरह से क्या है, इसे कानूनी रूप से गलत माना गया है। बार बार जो अपराध करने वाले, यानी धर्मांतरण में बार बार अगर कोई इन्वॉल्व होता है तो उसे पांच से दस साल की कैद एक तरह से हो सकती है। इस कानून के अनुसार अगर हम देखें तो यहाँ पर जो भी व्यक्ति पेरेंट्स या माता-पिता हैं किसी के, कानूनी अभिभावक हैं या संरक्षक हैं, उनको अधिकार दिया गया है कि वो अगर कोई धर्मांतरण हो रहा है, उनको लग रहा है गलत है, तो उसके खिलाफ एक तरह से वो शिकायत कर सकते हैं। तो इन लोगों को कंप्लेन करने का एक तरह से अधिकार है। अगर जो भी ये कानून आया है इसमें अगर हम देखें तो समस्याएं क्या हैं, तो समस्या सबसे बड़ी ये है कि इसका गलत उपयोग हो सकता है। यानी अगर दो व्यक्ति ए और मान लीजिए बी हैं, उनके द्वारा एक तरह से आपसी सहमति के माध्यम से अगर मान लीजिए वो लोग बालिग हैं, तो अगर व्यक्ति बालिग है और शादी करने की जो भारत में कानूनी उम्र है उसके अनुसार वो सही है, तो उनको एक तरह से संविधान से अधिकार है। अगर हम आर्टिकल 21 की बात करें तो इस तरह के अधिकार एक तरह से हैं कि आप अपनी मर्जी से अपने जीवन साथी को चुन सकते हैं। तो अगर इस तरह की स्थिति है कि यहाँ पर दोनों की सहमति से विवाह हो रहा है और धार्मिक परिवर्तन भी कराया गया है, धर्मांतरण हुआ है, उसको एक तरह से गलत साबित करने का प्रयास किया जा सकता है। तो यहाँ पर बहुत सारे इस तरह के एक उपाय दिए गए हैं, जैसे कि किडनैपिंग का एक तरह से आरोप लगा देना या कोई इस तरह की ऐसी घटना के बारे में आरोप लगा देना जो कानूनी रूप से सही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में जो विवाह सही रूप में भी हुए हैं उन पर भी एक तरह से केस चलेंगे और वो भी कानूनी विवाद में फंसेंगे। और ऐसी स्थिति में जो लोग धर्म परिवर्तन करके विवाह कर रहे हैं वो हतोत्साहित होंगे। और कहीं ना कहीं अगर इस तरह का धर्म परिवर्तन करके कोई विवाह कर रहा है आज भी अगर हम देखें तो भारत में अलग अलग जातियों के बीच में विवाह या अलग अलग धर्म के लोगों के बीच में विवाह, ये अभी धीरे धीरे परंपरा बढ़ रही है। जैसे शिक्षा का स्तर बढ़ रहा है, जैसे जैसे लोग मानसिक रूप से ज़्यादा परिपक्व हो रहे हैं, तो ये स्थितियां बढ़ रही हैं। और समाज जैसे जैसे विकास करता है, इस तरह के जो धार्मिक या जातिगत आधार पर अंतर हैं वो खत्म होते हैं। तो इस तरह की जो व्यवस्था है वो अगर आएगी तो कहीं ना कहीं जो लोग आपस में मिलकर सामूहिक रूप से निर्णय ले रहे हैं कि विवाह करना है, उनके परिवार भी अगर शामिल हैं, तो उसको भी एक तरह से अगर एक विशेष समुदाय चाहे तो गलत तरीके से प्रोजेक्ट करके आगे बढ़ा सकता है। इसके गलत जो प्रयोग हो सकते हैं उनको रोकने की सरकार को आवश्यकता है। दूसरा, विशेष समुदाय को लक्षित किया जा सकता है। तो यहाँ पर यह भी आरोप लग रहे हैं कि एक विशेष धार्मिक समुदाय को टारगेट करने के लिए इस तरह के कानून बन रहे हैं। अगर ऐसा है तो इसको भी कहीं ना कहीं राज्य सरकारों को ध्यान देने की आवश्यकता है कि हम किसी भी धर्म के खिलाफ एक तरह से ऐसे कानून नहीं ला सकते। अगर कोई धर्मांतरण हो रहा है और वो अवैध है, गलत तरीके से हो रहा है, लोगों को दबाव में डालकर हो रहा है, तो उसको रोकने की व्यवस्था राज्य सरकारों को अवश्य करनी चाहिए। संविधान में हमें इस तरह का अधिकार है कि हम अपनी आत्मा की आवाज को सुनकर जिसके साथ में चाहें अपने धार्मिक संबंधों को आगे बढ़ा सकते हैं या जो भी धर्म है उसकी जो परंपराएं हैं उसका पालन कर सकते हैं। तो अगर ऐसा रोका जाता है गलत तरीके से तो उसको रोकना राज्यों का जरूर उत्तरदायित्व है, लेकिन इसका प्रयोग कुछ विशेष समुदाय या कुछ विशेष लोगों के लिए किया जाएगा, इसको सरकार को देखने की आवश्यकता है। तीसरा, धार्मिक स्वतंत्रता बाधित। कहीं ना कहीं हमारा जो संविधान है वो संविधान के अनुच्छेद अगर हम 25 से 28 के पार्ट पर देखें तो वहां पर धार्मिक स्वतंत्रता एक तरह से हमको दी गई है। 25 से 28 तक के जो अनुच्छेद हैं वो एक तरह से हमें बोलते हैं कि हम अपने अनुसार अपने मनोविवेक से एक तरह से सोचकर अपनी आत्मा की आवाज़ को समझकर जिस तरह भी चाहें और जिस धर्म के जो भी नियम कानून है उनको चाहें उनका पालन कर सकते हैं। तो ये एक तरह से बाधा में आता है, क्योंकि अगर हमें एक धर्म में विश्वास नहीं है और हम दूसरे धर्म में जाना चाहते हैं तो ये किसी एक व्यक्ति विशेष का अपना अधिकार है जो संविधान ने उसको दिया है। तो किसी भी तरह से चाहे राज्य प्रशासन हो या कोई भी प्रशासनिक ढांचा है वो उसको रोक नहीं सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो ये संविधान की भावना के खिलाफ है। तो धार्मिक स्वतंत्रता ये बाधित होगी। जहां तक विवाह की बात करें तो अनुच्छेद इक्कीस ये कहता है कि एक तरह से जहां पर आपको एक जीवन की जो स्वतंत्रता है तो आप स्वतंत्र हैं, अगर आप वयस्क हैं तो आप अपनी मर्जी से, आप अपने ज्ञान के अनुसार जिस व्यक्ति से चाहें आप विवाह करना उससे करें। तो इस तरह की कोई रोक टोक नहीं लगाई जा सकती है। अगर ऐसा होता है तो ये कहीं ना कहीं सरकारी हस्तक्षेप होगा विवाह जैसे एक व्यक्तिगत मामले में, और ये कहीं ना कहीं जो स्वतंत्रता है उसको बाधित करने का भी एक प्रयास हो सकता है। तो इसको भी एक तरह से सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है। अंतर धार्मिक विवाह की परंपरा प्रभावित होगी। जैसे जैसे समाज शिक्षा के रूप में, आर्थिक रूप में विकास करता है, धर्म जाति के जो भी एक तरह से आप कह सकते हैं बंधन है वो टूटते हैं और अंतरधार्मिक अंतरजातीय विवाह की परंपराएं बढ़ती हैं। और ये भारत ही नहीं, ये हर देश के सामाजिक विकास के क्रम में देखा गया है। तो हमारे यहाँ भी अगर इस तरह का एक सामाजिक क्रम बन रहा है तो उसको अगर हम धर्मांतरण गैर कानूनी रूप में अगर मानकर रोकने का प्रयास करेंगे तो ये अंतरधार्मिक या आगे जो अंतरजातिक विवाह हैं उनके खिलाफ एक तरह से मत तैयार करने वाली बात है। और कहीं ना कहीं जैसे हम ऑनर किलिंग की बात करते हैं, इस तरह की परंपराओं को भी एक तरह से मजबूती मिलती है, क्योंकि बहुत से गार्जियन जिनको लगता है कि उनकी बिना मर्जी के उनके बच्चे विवाह नहीं कर सकते हैं, वो इन कानूनों के माध्यम से एक तरह से उन्हें सशक्त किया जाता है। तो इस परंपरा को अगर हम आगे बढ़ाएंगे तो जो अंतरधार्मिक विवाह हैं उनकी परंपरा भी एक तरह से प्रभावित होगी। फिर से ध्यान रखें कि गैर कानूनी रूप से कोई भी धर्मांतरण है उसको रोकने के लिए प्रयास राज्य जो करते हैं वो बिल्कुल सही है, लेकिन इससे अलग जो प्रयास है उनको रोकने के लिए राज्य को भी काम करना चाहिए। यानी अगर ये कानून आ रहा है और सही रूप में इसका उपयोग होता है तो उस कानून में कोई भी इस तरह से कमी नहीं है, लेकिन ये समस्याएं हैं जो हो सकती हैं, तो इनको अगर राज्य में ध्यान रखा जाए तो जो भी एक तरह से गैर कानूनी धर्मांतरण है उनको रोका जा सकता है। अब अगर हम भविष्य के लिए बात करें तो भविष्य के लिए आप ध्यान रखें, प्रमुख रूप से जब धर्मांतरण की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर सफीन जहान और हादिया का केस जो केरल का था उसमें 2018 में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था कि केरल हाई कोर्ट ने हादिया का जो विवाह था उसको कैंसिल कर दिया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने उस निर्णय को बदलते हुए अपना ये निर्णय दिया था। सुप्रीम कोर्ट का निर्णय कहता है कि केरल हाई कोर्ट के पास ऐसा कोई अधिकार नहीं है कि वो हादिया के जीवन जीने का जो तरीका है या उसका एक तरह से जो सही तरीका हो सकता है इसके बारे में निर्णय देने की शक्ति उनको नहीं है। सही तरीका क्या होगा जीवन का, कैसे जीना है, इसके बारे में किसी व्यक्ति का अपना निर्णय होगा और वो पूर्ण रूप से स्वतंत्र है, तो उसकी स्वायत्तता पर किसी भी तरह से रोक नहीं लग सकती है। तो पहला तो एक प्रमुख यहाँ पर जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया। एक दूसरा देखें तो एक लैटिन शब्द है पेरेंट्स पैट्रिया। देखिए पेरेंट्स पैट्रिया का लैटिन में बेसिकली अगर हम मतलब देखें तो होता है फादर ऑफ हिज कंट्री. तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि अगर किसी व्यक्ति के माता-पिता एक अपमानजनक रूप में उसको परिवार में रखते हैं या लापरवाह हैं, तो किसी भी तरह से माता-पिता या अभिभावक अगर वो अपने बच्चों की जिम्मेदारी सही से नहीं ले रहे हैं तो माना जाता है कि जो राज्य है उसके पास शक्ति है, क्योंकि राज्य को एक तरह से या सरकार को एक तरह से ऐसे व्यक्ति के लिए अभिभावक मान लिया जाता है, तो वो गार्जियन की तरह काम कर सकता है। तो यहाँ पर पेरेंट्स पैट्रिया का जो कॉन्सेप्ट है वो लागू नहीं होता है और इसी कॉन्सेप्ट को एक तरह से उपयोग करते हुए हादिया के खिलाफ निर्णय दिया गया था, क्योंकि हादिया के जो परिवार वाले थे वो इस विवाह से सहमत नहीं थे। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि पेरेंट्स पैट्रिया का कॉन्सेप्ट तब आता है जब असाधारण मामला हो, सभी मामलों में इसे लागू नहीं कर सकते हैं। यानी जहां पर व्यक्ति मानसिक रूप से निर्णय लेने में सक्षम ना हो, उसकी उम्र काफी कम हो, या उसके पास माता पिता या अभिभावक नहीं हो। लेकिन हादिया के साथ ऐसी स्थिति नहीं है। हादिया पहली बात तो बालिग थी और इस तरह का निर्णय लेने की पूर्ण क्षमता थी, तो राज्य किसी भी तरह से हादिया का अभिभावक नहीं बन सकता है। तो जब तक अभिभावक अनुपस्थित है या जिस व्यक्ति के लिए अभिभावक राज्य बन रहा है वो मानसिक रूप से निर्णय लेने के लिए संतुलित नहीं है, तब हो सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने पेरेंट्स पैट्रिया का कॉन्सेप्ट जो दिया था उसको भी एक तरह से रद्द किया। इसी के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि किसी भी पेरेंट्स के द्वारा अगर अपने बच्चों के लिए प्यार और चिंता ये कारण दिया जाए कि वो उनके विवाह करने के निर्णय का विरोध कर रहे हैं, तो उसको एक तरह से सही नहीं माना जा सकता है संविधान के अनुसार, क्योंकि अगर बच्चा जो एक तरह से वयस्क हो चुका है वो अपने निर्णय ले सकता है, तो माता-पिता को ऐसा अधिकार देना कि वो विवाह को रोक सकते हैं क्योंकि वो अपने बच्चों की चिंता करते हैं, उनसे प्यार करते हैं, तो ये आधार नहीं बन सकता है किसी भी वयस्क के द्वारा अपने विवाह का जो निर्णय लिया गया उसको रोकने का। तो ये जो कुछ प्रमुख आधार थे जहां पर हादिया केस में सुप्रीम कोर्ट ने केरल हाईकोर्ट का जो निर्णय था उसको बदल दिया। सुप्रीम कोर्ट ने हादिया केस में लास्ट में जो निर्णय दिया है कि संविधान इस बात की गारंटी देता है ऐसे निर्णय लेने की क्षमता स्वतंत्रता और व्यक्तिगत स्वायत्तता का हिस्सा है। किसी व्यक्ति की पसंद का विवाह करने का अधिकार अनुच्छेद 21 का अभिन्न अंग है। तो यहां पर आप उसको इस तरह के अधिकार से वंचित नहीं कर सकते हैं। तो ये सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय है इसको आधार बनाकर सरकारों को भविष्य के लिए कार्य करना चाहिए, तभी हम धर्मांतरण को गैर कानूनी रूप में रोक सकते हैं और वयस्क के द्वारा किए गए निर्णय को सही रूप में लागू कर सकते हैं। इसी हमारी चर्चा के आधार पर आप मेंस का क्वेश्चन लिखिएगा। धर्मांतरण के गैर कानूनी रूप को रोकने में संविधान द्वारा प्रदान विभिन्न स्वतंत्रता का हनन नहीं होना चाहिए। उपरोक्त कथन की समीक्षा राज्यों में धर्मांतरण के विरुद्ध कानूनों के प्रकाश में करें। तो आप बता सकते हैं कि गैर कानूनी रूप में है, धन का बल का प्रयोग करके तो उसको रोका जाए, लेकिन वयस्क व्यक्ति निर्णय ले रहा है तो उसका सम्मान किया जाए। किसी भी तरीके से आर्टिकल 21 के माध्यम से जो अधिकार है उनका संरक्षण राज्यों के द्वारा सुनिश्चित किया जाए। तो इस रूप में हमने जो डिस्कशन किया है, आपने इस क्वेश्चन को लिखने का प्रयास कीजिएगा। हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं और ये जल जीवन मिशन के संबंध में है। तो जल जीवन मिशन अगर हम देखें तो ये मिशन एक तरह से भारत सरकार के द्वारा अगस्त 2019 में इसकी घोषणा की गई थी और दिसंबर 2019 में ये सही रूप में एक तरह से लागू किया गया था। और उद्देश्य यहाँ पर एक तरह से यही था कि भारत सरकार के द्वारा कोशिश ये है कि जो ग्रामीण क्षेत्र है वहां पर एक तरह से जो पेयजल की व्यवस्था है वो पाइपलाइन के द्वारा, यानी जो टैप वाटर है वो ग्रामीण क्षेत्र में 2024 तक उपलब्ध करा दिया जाए। तो यहाँ पर अगर हम देखें जो भी एक तरह से कार्यक्रम सरकार के द्वारा ये किया गया है काफी सफल रूप में है और वर्तमान में सरकार की एक फ्लैगशिप योजना के तहत इसमें काम हो रहा है। तो 2019 में लॉन्च होने के बाद से अगर हम देखें तो राज्यों के साथ साझेदारी में काफी महत्वपूर्ण रूप में काम हुआ है और 2024 तक जो सभी ग्रामीण क्षेत्रों में पेयजल आपूर्ति सुनिश्चित करना है, यानी पाइपलाइन वाटर की अगर हम बात करें तो इसमें वर्तमान में ग्रामीण क्षेत्र में नल के माध्यम से जो पानी का कवरेज है ये बत्तीस दशमलव तीन परसेंट क्षेत्र में हो चुका है। ध्यान रखें अगर हम कुल 731 जिलों में देखें तो दो सौ छप्पन जिले और पंद्रह सौ बानवे, वन फाइव।
नाइन टू ब्लॉक ऐसे हैं जहां पर जल की समस्या है या वो सूखाग्रस्त एक तरह से क्षेत्र है, तो ऐसे इलाकों में जल जीवन मिशन को प्रमुख रूप से आगे बढ़ाने पर सरकार का जोर है। इसी के साथ साथ ध्यान रखें कि वित्तीय संकट या किसी तरह की वित्तीय स्थिति कमजोर ना हो, भारत सरकार के द्वारा 23,500 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की गई है। 2020-21 में ही भारत सरकार की तरफ से अगर हम देखें तो 15वें वित्त आयोग ने एक तरह से सिफारिश की थी कि जो भी ग्रामीण स्थानीय निकायों को पैसा दिया जा रहा है उसका जो 50% है उसका उपयोग पानी की आपूर्ति और स्वच्छता के लिए किया जाए। तो इसके माध्यम से भी भारत सरकार तीस हजार तीन सौ पचहत्तर करोड़ रुपए एक तरह से उपलब्ध करा रही है। तो संसाधन की अगर हम बात करें, संसाधन की कमी न होने के कारण ही आप देखें कि एक साल के अंदर अंदर ही लगभग एक तिहाई इलाकों में पानी जो पाइपलाइन के माध्यम से है वो ग्रामीण क्षेत्र में पहुंच रहा है। तो ये काफी सकारात्मक रूप से एक तरह से है। इस योजना के अंतर्गत एस सी एस टी के जो इलाके हैं जहां पर ज्यादा इस तरह की जनसंख्या वाले गांव हैं उनको लक्ष्य बनाया गया है। इसी के साथ साथ जो आकांक्षात्मक यानी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हैं उनको एक तरह से लक्ष्य किया गया है। सूखे की आशंका वाले इलाके, रेगिस्तानी क्षेत्र की अगर हम बात करें और जहां पर गुणवत्ता या क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है रहने की, उन क्षेत्रों में एक तरह से सरकार ने प्राथमिकता दी है। तो कोशिश सरकार की यह है कि ऐसे क्षेत्र जहां पर कोई समस्याएं पहले से ही हैं वहां पर सबसे पहले इस तरह के पेयजल की सुविधाओं को उपलब्ध कराया जाए। इसी के साथ साथ जहां पर जापानी एंसेफेलाइटिस या एक्यूट एंसेफेलाइटिस सिंड्रोम जैसी बीमारियां ज्यादा फैली हुई हैं उन पर भी एक तरह से ध्यान दिया गया और ऐसे जिलों में खास तौर पे जो जल जीवन मिशन है उसके माध्यम से पाइपलाइन का पानी उपलब्ध कराया जा रहा है। जो जल की गुणवत्ता है वो काफी महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि अगर पीने का पानी क्वालिटी वाइज अच्छा नहीं है तो अलग-अलग तरह की बीमारियां हो सकती हैं। और कोशिश ये है कि जो भी फ्लोरोसिस है यानी जो फ्लोराइड वाटर में ज्यादा होते हैं या आर्सेनिक ज्यादा होने से जो आर्सेनिकोसिस होता है उसके दुष्प्रभाव को कम करना। तो कोशिश ये है कि वाटर जो सप्लाई किया जा रहा है उसमें फ्लोराइड या साथ साथ अगर हम बात करें आर्सेनिक, उसकी मात्रा को नियंत्रित करना जिससे कि जल की गुणवत्ता को पीने लायक स्तर पर रखा जा सके। तो ये भी सरकार का एक तरह से यहाँ पर प्रमुख प्रयास है। आप ध्यान रखें, एनजीटी की तरफ से एक तरह से सरकार को आदेश है कि दिसंबर 2020 से पहले पहले जो भी आर्सेनिक और फ्लोराइड प्रभावित क्षेत्र हैं वहां पर सभी में पाइपलाइन की जलापूर्ति सुनिश्चित की जाए। तो सरकार इसी दिशा में एक तरह से प्रयास कर रही है। जो एनजीटी का आदेश है उसका पालन भी एक तरह से पूर्ण रूप से तय किया जाएगा। योजना को अगर हम देखें तो ये विकेंद्रीकृत योजना है, यानी एक तरफ केंद्र सरकार का पार्ट है जो इस योजना को शुरुआत दे रहा है, राज्य इसको लागू करने में, और तीसरे स्तर पर आप देखें तो जो स्थानीय निकाय हैं यानी एक तरह से ऐसे ग्रामीण स्तर पर आप देखें तो पंचायत, तो ग्राम पंचायत में जो उप समितियां हैं जैसे ग्राम जल और स्वच्छता समिति यानी वाटर और सैनिटेशन की जो कमेटीज हैं या पानी समिति आप कह लीजिए, वो ग्रामीण स्तर पर काम कर रही हैं। इसमें कम से कम 50 परसेंट महिलाएँ एक तरह से सदस्य हैं। तो जो भी विलेज एक्शन प्लान है, यानी ग्राम कार्य एक तरह से जो योजना है, उसको तैयार किया जाता है और कोशिश ये की जाती है कि जल स्रोत का विकास कैसे किया जाए, पानी की आपूर्ति सुनिश्चित कैसे की जाए, ग्रे जल यानी ऐसे पानी का भाग जो सिंचाई के लिए या अन्य तरीके से यानी पीने के अलावा जो पानी का उपयोग हो रहा है उसका किस तरह से प्रबंधन किया जाए, और संचालन और रखरखाव, क्योंकि जो भी एक तरह से पानी की सप्लाई पाइपलाइन से उपलब्ध कराई जाएगी ग्रामीण क्षेत्र में, वहां पर एक बड़ी समस्या भविष्य के लिए है जिसको सरकार ध्यान दे रही है पहले से ही कि जो भी इस तरह की योजनाएं हैं वहां पर रखरखाव और संचालन मजबूत रखा जाए। यानी अगर प्रबंधन और संचालन अच्छा होगा तो ये भविष्य के लिए भी लंबे समय तक काम कर सकती हैं। जब जलापूर्ति की बात हो रही है तो स्थानीय स्तर पर जो भी पानी का स्रोत है उसको मजबूत करना, वो चाहे तालाब हो सकता है, उसी के साथ साथ किसी भी तरह का ग्राउंड वाटर का पार्ट है वो हो सकता है। तो जो भी पानी का स्रोत है उसको मजबूत करना, जल संचयन को बढ़ावा देना, जल शोधन को बढ़ावा देना, जल उपचार पर ध्यान रखना, यानी जो भी पानी एक तरह से उपयोग करके गंदा बच रहा है ग्रामीण क्षेत्र में उसको एक तरह से उसका जल शोधन किया जाए, यानी उसका एक तरह से सिंचाई में या अन्य रूप में ग्रामीण क्षेत्र में दोबारा उपयोग हो जाए। क्योंकि ध्यान रखें जो भी पेयजल का पानी है उसका बचा हुआ जो भाग है या उपयोग करने के बाद जो बचता है वो एक तरह से उपयोग किया जा सकता है अन्य रूप में। तो ध्यान रखें जो वाटर की सप्लाई ग्रामीण क्षेत्र में की जा रही है तो धूसर यानी एक तरह से आप इसे ग्रे वाटर कह सकते हैं, तो ग्रे वाटर मैनेजमेंट यानी जो भी नहाने के बाद या मान लीजिए बर्तन धुलने के बाद या कपड़े धुलने के बाद जो भी पानी का हिस्सा बाहर निकल रहा है, जो ग्रे वाटर या धूसर जिसे जल बोल सकते हैं, उसका प्रबंधन बहुत जरूरी है। इस तरह के जल का एक तरह से शोधन या उपचार करना और उसका संचय करके दोबारा उपयोग करना, ये हमें ग्रामीण स्तर पर एक तरह से करने की आवश्यकता है। तो इसके लिए एक तरह से ग्रामीण स्तर पर योजनाएं बनाई जा रही हैं और उन पर काम किया जा रहा है। इससे कहीं ना कहीं जो भी जलापूर्ति है उसको लंबे समय तक सुनिश्चित किया जा सकता है बिना किसी बाधा के। जल जीवन मिशन में आप ध्यान रखें राजमिस्त्री, इसके अलावा पाइपलाइन, बिजली के अलग अलग जो पक्ष है, मोटर मरम्मत, इस तरह के जो काम करने वाले लोग हैं उनके कौशल पर भी ध्यान दिया जा रहा है, क्योंकि जो भी जलापूर्ति का पूरा तंत्र है उसमें रखरखाव के लिए ऐसे लोगों की आवश्यकता है। तो अगर ग्रामीण क्षेत्र में ऐसे लोग वहां पर कुशलता के साथ उपलब्ध हैं या उनको ट्रेनिंग दी गई है तो वो इस तरह का जो जल प्रबंधन का पूरा सिस्टम है उसको मैनेज करने और उसका रखरखाव करने में ग्राम पंचायत की सहायता कर सकते हैं। पानी की जो गुणवत्ता है वो काफी महत्वपूर्ण है, जैसे फ्लोराइड और आर्सेनिक का प्रभाव ना हो, जिससे कि स्वास्थ्य पर पेयजल का विपरीत प्रभाव ना पड़े। इसके लिए पानी की गुणवत्ता की जो जांच है वो स्थानीय स्तर पर लगातार होनी चाहिए। इस तरह की जांच करने के लिए ग्रामीण स्तर पर पांच ग्रामीणों को प्रशिक्षित किया जाएगा और यहाँ पर वरीयता महिलाओं को दी जाएगी, यानी सामान्यतः पांच महिलाओं को ट्रेन करने की एक वहां पर सरकार के द्वारा प्रयास किया जा रहा है, जिससे कि गांव में जो पानी की आपूर्ति की जा रही है उसका स्थानीय स्तर पर परीक्षण किया जा सके कि वो क्वालिटी के अनुसार है या नहीं है। ये जल जीवन मिशन का एक तरह से प्रमुख उद्देश्य और कार्य करने का पूरा तंत्र है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे सरकार के द्वारा जो संसाधन है वो तो दिए जा रहे हैं, उसी के साथ साथ जो स्थानीय स्तर है वहां पर जो प्रबंधन है वो मजबूत किया जा रहा है, जिसको हम एक तरह से सामुदायिक प्रबंधन कहते हैं। आप ध्यान रखें, कोई भी संसाधन है निचले स्तर पर, अगर उसमें समुदाय शामिल हो जाता है, कम्युनिटी शामिल हो जाती है पूरी, तो वो लंबे समय तक चलता है, क्योंकि सरकारें हर जगह संसाधन को बनाना और उसको रखरखाव करना वो नहीं कर सकती हैं। तो अगर सामुदायिक रूप में एक भागीदारी होती है तो वो लंबे समय तक चलेगा और उसकी जो व्यवस्थाएं हैं उसमें कोई कमी है वो भी आसानी से पूरी हो सकती है। तो इसीलिए ध्यान रखें, ये योजना एक सफल योजना के रूप में सरकार संचालित कर रही है और भविष्य में जो लक्ष्य रखे गए हैं 2024 तक के लिए, उनको प्राप्त करने में इसे काफी मदद मिलेगी। तो यहां अगर हम आंकड़े देखें तो आंकड़ों के पार्ट पर अगर हम पांच राज्यों को देखें जहां पर सबसे ज्यादा कवरेज है, तो गोवा में 100% है, तेलंगाना में 98.48, पुडुचेरी में देखें 87.31, हरियाणा में 81.75, गुजरात में 80.88। गोवा पहला राज्य जहां पर 100% कवरेज कर दिया गया है, यानी ग्रामीण क्षेत्र में पाइपलाइन के माध्यम से जलापूर्ति की जा रही है, यानी टैप वाटर सप्लाई दी जा रही है। तो इस तरह की व्यवस्था को और ज्यादा बढ़ाने के लिए सरकार के द्वारा काम किया जा रहा है। तो लगभग अगर हम दिसंबर 25 तक के आंकड़े देखें तो 6.16 करोड़ जो घर हैं वहां पर इस तरह की जलापूर्ति सुनिश्चित कर दी गई है। इस योजना के विकेंद्रीकृत रूप में, यानी केंद्र से राज्य और निचले स्थानीय स्तर यानी पंचायत के स्तर पर लागू करने और जिम्मेदारी देने के कारण इसके सफल होने की संभावनाएं अच्छी हैं। और अगर आप देखें तो कई राज्यों में ये 80-90% या 100% सफलता प्राप्त कर रही है। तो भविष्य में इसमें और ज्यादा सफलता मिलने की संभावनाएं दिख रही हैं। अगले हम अपनी न्यूज पर आते हैं और ये आईआर इंटरनेशनल रिलेशन के संबंध में है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो लीबिया में जो एक कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसके संबंध में हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं। और ये न्यूज है कि जो तुर्की के रक्षा मंत्री हैं उनके द्वारा यानी हुलुसी अकार, उनके द्वारा लीबिया का दौरा किया जा रहा है। अगर हम लीबिया की पूरी समस्या देखें तो लीबिया समस्या के लिए आप ध्यान रखें कि 2011 ये प्रमुख रूप से एक शुरुआती भाग है जब अरब स्प्रिंग यानी अरब देशों में एक तरह से जो वहां पर लंबे समय से शासन चल रहा था उसके विरोध में एक तरह से आवाज उठना शुरू हुई। और इसी कड़ी में देखें गद्दाफी जो लंबे समय से यहाँ पर सत्ता में थे उनका हटना लीबिया में एक तरह से कह सकते हैं एक गृहयुद्ध जैसी स्थिति को बना देता है। और ये गृहयुद्ध पूर्ण रूप से आप देखें तो 2014 से लगातार चल रहा है। अब यहां पर अगर हम देखें तो दो प्रमुख हिस्से हैं जो लीबिया के बड़े क्षेत्र पर नियंत्रण करते हैं। अगर आप मैप में देखें तो ये जो अगर हम पिंक भाग में देखें तो ये इलाका संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा समर्थित एक यहाँ पर गवर्नमेंट है जिसको जीएनए यानी गवर्नमेंट ऑफ नेशनल अकॉर्ड, तो ये जीएनए का एक तरह से नियंत्रित क्षेत्र है। और इस जीएनए के पार्ट पर आप देखें तो इसको समर्थन एक तरह से तुर्की के द्वारा भी दिया गया है।
जबकि दूसरा हिस्सा अगर हम देखें लीबियन नेशनल आर्मी, और ये एक तरह से एक प्रमुख वहां पर मिलिट्री कमांडर हैं जनरल खलीफा हफ्तार। तो जनरल खलीफा हफ्तार अगर हम देखें तो ये येलो इलाका है, इस पर बड़े क्षेत्र में वो कब्जा कर रहे हैं। लेकिन प्रमुख रूप से देखें तो ट्रिपोली, इसके आसपास का क्षेत्र काफी महत्वपूर्ण है और ये एक तरह से माना जा रहा है कि जो जीएनए है उनके नियंत्रण में आ गया है। ट्रिपोली पर एक तरह से जो नियंत्रण हुआ है जीएनए का, इसके बाद से इनकी स्थिति एक तरह से मजबूत हो रही है और इसमें तुर्की ने काफी इनकी मदद की है। अगर हम देखें तो इस साल के जनवरी के भाग से तुर्की की जो एक तरह से यहाँ पर समर्थन वह धीरे धीरे बढ़ता गया है और जून के भाग से काफी महत्वपूर्ण रूप में तुर्की ने यहाँ पर समर्थन दिया है। तो तुर्की के अपने काफी लाभ है इस क्षेत्र में, खासतौर पे जो भूमध्य सागर का इलाका है वहां पर अपनी एक बढ़त बनाने के लिए वो लीबिया में इतने बड़े पैमाने पर हस्तक्षेप कर रहा है। तो इसी कड़ी में हम चर्चा करेंगे ये पूरा जो लीबिया का और तुर्की का वहां पर जो हस्तक्षेप है उसको लेकर। तो अगर हम इस मई के अंत की बात करें तो तुर्की द्वारा जो समर्थित और त्रिपोली में एक तरह से जो सरकार चल रही है, यानी गवर्नमेंट ऑफ नेशनल अकॉर्ड, इसकी सेनाओं ने जो जनरल हफ्तार हैं उनकी जो एलएनए है उसको एक तरह से कह सकते हैं लीबिया में उनके खिलाफ उनको एक तरह से बढ़त प्राप्त कर ली। तो दो जो यहाँ समूह है जीएनए और एलएनए, तो जीएनए तुर्की की मदद से जो एलएनए हफ्तार का समूह है उसको एक तरह से पीछे ढकेलने में सफल रहा है, खासतौर पर ट्रिपोली पर जो एक तरह से उनका नियंत्रण हुआ है। इसी के साथ साथ ध्यान रखें कि जो छह साल से गृह युद्ध की स्थिति चल रही है 2014 से, उसमें अगर हम देखें तो जीएनए काफी एक निर्णायक रूप में आगे बढ़ रहा है और तुर्की का उसको एक बड़ा समर्थन यहाँ पर मिल रहा है। तो तुर्की की उम्मीद यह है कि जो उत्तरी अफ्रीका का क्षेत्र है उसमें वो अपनी स्थिति को मजबूत करें। तुर्की की अगर हम बात करें तो तुर्की का सबसे बड़ा एक तरह से जो लक्ष्य क्या है कि लीबिया के क्षेत्र में अगर वो दखल दे रहा है तो उसके माध्यम से कोशिश ये है कि जो एक तरह से भूमध्य सागर का जो आपका उत्तरी इलाका है, यानी एक तरह से उत्तरी पूर्वी और उत्तर इलाका जो भूमध्य सागर का है, वहां पर तुर्की अपने आप को मजबूत करना चाहता है। तो लीबिया में जो उसका प्रवेश है वो भूमध्य सागर में उसकी जो एक स्थिति है भविष्य के लिए उस पर एक तरह से काफी निर्भर करता है। तुर्की के द्वारा जो समर्थन जीएनए को दिया जा रहा है, जो एक तरह से संयुक्त राष्ट्र संघ से भी उनको समर्थन प्राप्त है, तो ये जनवरी में एक तरह से हुआ है कि आधिकारिक रूप से जो तुर्की है वो यहाँ पर युद्ध में शामिल हुआ है और उसने अपने सैन्य बल और एक तरह से उन पर आरोप लगते हैं कि सीरिया में बशर अल असद, आप ध्यान रखें सीरिया में जो असद गवर्नमेंट है उसके खिलाफ जो भी विद्रोही एक तरह से वहां पर फाइट कर रहे हैं उन विद्रोहियों को समर्थन तुर्की की तरफ से मिल रखा है। तो बशर अल असद को रूस का समर्थन है, लेकिन बशर अल असद के जो विरोधी हैं उनको समर्थन दे रहा है तुर्की। तो माना जा रहा है कि सीरिया में बहुत सारा जो मिलिशिया या उग्रवादी संगठन काम कर रहे हैं उन सीरिया के उग्रवादी संगठनों के लोगों को भी तुर्की ने एक तरह से लीबिया के युद्ध में पहुंचाया है। तो ऐसी स्थिति में तुर्की अपनी सेनाओं और जो सीरिया के मिलिशिया ग्रुप हैं, यानी जो उग्रवादी संगठन है जो बशर अल असद के खिलाफ सीरिया में काम कर रहे हैं, उनको भी लीबिया में लाकर तुर्की ने अपनी स्थिति को मजबूत किया है। संयुक्त राष्ट्र संघ की तरफ से प्रतिबंध है कि लीबिया को किसी तरह के हथियार नहीं बेचे जाएंगे, लेकिन तुर्की ने संयुक्त राष्ट्र संघ से मान्यता प्राप्त जो जीएनए सरकार है उनको ड्रोन और वायु रक्षा प्रणाली है उसकी आपूर्ति की है, जिससे कि जो जनरल हफ्तार का एलएनए ग्रुप है उनके खिलाफ वो मजबूत हो सके। तो तुर्की ने एक तरह से जनवरी के बाद से अपना जो प्रभाव है वो लीबिया में बढ़ाना शुरू किया है। जैसे जैसे तुर्की का प्रभाव बढ़ा है, मिस्र की बात करें, संयुक्त अरब अमीरात की बात करें, ग्रीस की बात करें, साइप्रस की बात करें या फ्रांस की बात करें, इन सभी ने विरोध किया है। ध्यान रखें फ्रांस का भी लीबिया में एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है, तो इसीलिए तुर्की का प्रभाव वो वहां नहीं चाहते हैं। जहां तक ग्रीस और साइप्रस की बात करें तो हम इस टॉपिक को पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, तो ध्यान रखें ग्रीस के तटीय भाग में तुर्की के साथ एक तरह से उनका विरोध है कि जो भी भूमध्य सागर में संसाधन है उनका खनन कौन करेगा, तुर्की करेगा या ग्रीस। इसी के साथ साथ साइप्रस की अगर हम बात करें तो साइप्रस का जो उत्तरी भाग है वो तुर्की के प्रभाव में है, तो साइप्रस की भी एक समस्या है। तो साइप्रस और ग्रीस वो भी एक तरह से नहीं चाहते हैं कि तुर्की का लीबिया में प्रभाव बढ़े। तो अगर ऐसा होता है कि लीबिया में तुर्की का प्रभाव बढ़ता है तो उत्तरी भूमध्य सागर के क्षेत्र में ग्रीस और साइप्रस के जो हित है उनके विरोध में एक तरह से तुर्की जा सकता है, और ये ग्रीस और साइप्रस के लिए बहुत अच्छी खबर नहीं है। इसीलिए उनके द्वारा विरोध किया गया कि लीबिया में किसी भी तरह से तुर्की का प्रभाव बढ़े। अब जो जीएनए सरकार है, जो संयुक्त राष्ट्र संघ से समर्थन प्राप्त है जिसको, और तुर्की, ये दोनों साथ क्यों आ रहे हैं? तो साथ आने के लिए पहला जो सबसे बड़ा भाग है वो अगर आप मैप में देखें तो ये जो आपका एलएनए है यानी जनरल खलीफा हफ्तार का जो ग्रुप है वो आप देखें तो बहुत बड़े इलाके पर लीबिया पर उनका नियंत्रण है। तो जीएनए ये चाहता है कि अगर तुर्की का समर्थन उसे मिलेगा तो एलएनए जो हफ्तार का ग्रुप है उसको हराने में उनको एक तरह से मदद मिलेगी। तो पहला एक तरह से कोशिश क्या है कि जनरल हफ्तार को रोकना, और दूसरा समुद्र सीमा रेखांकन, यानी जो समुद्री सीमा है लीबिया और एक तरह से तुर्की, उनके बीच में एक सीमा बना दी जाए। ध्यान रखें लीबिया और तुर्की के द्वारा मिलकर ये एक तरह से समुद्री क्षेत्र आरक्षित किया जा रहा है। इसमें ये मध्य में लाइन होगी तो ये जो आधा इलाका है ये लीबिया का विशेष आर्थिक क्षेत्र होगा और ये इलाका हो जाएगा किसका, तुर्की का। तो अगर ऐसा होता है तो इस इलाके में ग्रीस के या साइप्रस के जो विशेष अधिकार है उनका हनन होगा। तो ये भविष्य के लिए देखकर तुर्की ने लीबिया में हस्तक्षेप किया है, जिससे कि उत्तरी भूमध्य सागर के जो संसाधन है उनको वो लीबिया के साथ एक तरह से बांट सके। तो ये एक प्रमुख कह सकते हैं तुर्की का प्रयास है लीबिया में अपने आप को ले जाने का। इसीलिए ऐसा कहा जाता है कि तुर्की की तरफ से, देखिए अंकारा जब यहां लिखा जाता है इसका मतलब तुर्की, क्योंकि राजधानी अंकारा है तो तुर्की के लिए बात की जा रही है। तो तुर्की भूमध्य सागर में अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए लीबिया को एक प्रवेश द्वार के रूप में देखता है और इसीलिए लीबिया में इतनी बड़े पैमाने पर तुर्की का हस्तक्षेप बढ़ा है।
अगर हम भूस्थैतिक कारण देखें तो भूस्थैतिक अगर कारण देखें तो इसी नवंबर के पार पर तुर्की ने जीएनए के साथ जो भूमध्य सागर में समुद्री क्षेत्राधिकार है उसका परिसीमन का एक समझौता हस्ताक्षर किया है। अब इस समझौते से होगा क्या, ग्रीस और जो साइप्रस हैं उनको निराशा बढ़ेगी और तुर्की एक तरह से इन क्षेत्रों में ड्रिलिंग या अन्य तरह के जो भी वो संसाधन निकालना चाहता है भूमध्य सागर से वो कार्य कर सकता है। तो ये जो सीमांकन हुआ है, ये सीमांकन एक तरह से प्रमुख सफलता है तुर्की की। तो ये नवंबर के पार पर एक तरह से जीएनए के साथ में तुर्की ने हस्ताक्षर किया है। तो ये स्थिति कहीं ना कहीं उनको यहाँ पर मजबूत कर देती है। आप ध्यान रखें, अमेरिका का जो भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण है वो ये कहता है कि पूर्वी भूमध्य सागर का जो क्षेत्र है वहां पर 700 अरब डॉलर के प्राकृतिक गैस के भंडार हैं। ये जो एक तरह से समुद्री क्षेत्र का जो सीमांकन किया गया है नवंबर में तुर्की और लीबिया के द्वारा, लीबिया की तरफ से किसने हस्ताक्षर किए? जीएनए। तो ये जो समझौता हुआ है तो तुर्की के दो उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य तो ये है कि भूमध्य सागर के क्षेत्र में एक तरह से जो भी उनकी कॉन्टिनेंटल सेल्फ का इलाका है वहां पर वो बड़े पैमाने पर खनन कर सकें या जो भी समुद्री क्षेत्र के अंदर वो संसाधन एक तरह से प्राप्त करना चाहते हैं उनको प्राप्त कर सकें। और इसी के साथ साथ साइप्रस है, उससे लगते हुए जो उत्तरी साइप्रस का इलाका है उससे लगते हुए क्षेत्र है वहां पर भी एक तरह से जो समुद्री संसाधन उनका वो उपयोग कर सके। तो ये समझौता करने का एक प्रमुख यहाँ पर उद्देश्य है, क्योंकि अगर इनके बीच में ये एक सीमा क्षेत्र का समुद्र में सीमांकन हो जाता है तो ग्रीस और साइप्रस दोनों के लिए यहाँ पर किसी भी तरह से इस क्षेत्र का संसाधन के लिए उपयोग करना संभव नहीं होगा। तो ये एक प्रमुख यहाँ पर उद्देश्य था तुर्की की तरफ से जब जीएनए का समर्थन शुरू किया गया जनवरी में इस वर्ष। इसी के साथ साथ तुर्की ने यूरोप के विरोध के बावजूद आप देखें तो साइप्रस का जो विवादित उत्तरी भाग है उसके पास के क्षेत्रों में एक तरह से प्राकृतिक गैस, यानी ये जो इलाका है तो साइप्रस का जो उत्तरी भाग है उससे लगता हुआ जो तटीय भाग है वहां पर यूरोप के विरोध के बावजूद एक तरह से तुर्की ने प्राकृतिक गैस के लिए जो खनन है समुद्री भाग में वो शुरू कर दिया है। तो ये दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं आर्थिक हित है वो भी तुर्की प्रमुख रूप से यहां से अपना साधना चाहता है। इसी के साथ साथ देखें तो साइप्रस, ग्रीस और इजराइल, इनकी कोशिश ये है कि जो पूर्वी भूमध्य सागर का इलाका है, यानी ये इलाका अगर हम देखें तो ये इजराइल का पार्ट यहां पर होगा, तो इजराइल और साइप्रस और ग्रीस इनके द्वारा मिलकर यूरोप में प्राकृतिक गैस की सप्लाई के लिए एक पाइपलाइन बिछाने की बात चल रही है। अब अगर आप देखें, आप अगर इजराइल, साइप्रस और ग्रीस के बीच में एक पाइपलाइन बिछाई जाएगी तो किसी भी कारण से आप कैसे भी इसको लेकर चलें, ये पाइपलाइन इस समुद्री क्षेत्र से निकलेगी, जो लीबिया और तुर्की के द्वारा क्या कर दिया गया है, एक आरक्षित कर दिया गया है। तो ये जो पाइपलाइन 7 से 9 अरब डॉलर की इजराइल, साइप्रस और ग्रीस के द्वारा बननी थी, ये एक तरह से क्या है, खतरे में आ गई है, क्योंकि ये अभी प्रोजेक्ट है जबकि इस क्षेत्र में सीमांकन तुर्की ने कर दिया है। तो कहीं ना कहीं इजराइल के जो आर्थिक हित हैं और ग्रीस के और साइप्रस के आर्थिक हित हैं, उनको नुकसान पहुंचाने के तुर्की के द्वारा ये कार्य किया गया है। तो इस क्षेत्र में पाइपलाइन बिछाने का जो एक तरह से एक कॉन्सेप्ट था ग्रीस, इजराइल और साइप्रस का, वो अब रुकता हुआ दिख रहा है। तो ये भी एक बड़ी विकट स्थिति भविष्य के लिए बन रही है। एक अन्य पक्ष से अगर हम देखें तो जनरल हफ्तार पर अगर जीएनए की जीत हो जाती है और त्रिपोली में एक ऐसी सरकार स्थापित हो जाती है जो वैचारिक रूप से वर्तमान में तुर्की की जो सरकार है, यानी न्याय और विकास पार्टी जो वर्तमान में तुर्की में सत्ता में है, तो ये एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि इस्लामिक मूल्यों के आधार पर तुर्की में जो धीरे-धीरे शासन व्यवस्था एर्डोगन के द्वारा चलाने का प्रयास किया जा रहा है, उसी तरह से मिलते जुलते एक नियम कानून के आधार पर जीएनए भी लीबिया में शासन करेगा। तो ये कहना कि वैचारिक एक समानता भी तुर्की और लीबिया के प्रशासन में मिल रही है। तो ये भी एक प्रमुख कारण है कि तुर्की ने लीबिया में हस्तक्षेप किया है। तो वैचारिक कारण एक प्रमुख आधार यहाँ पर मिलता है। मिस्र का जो मुस्लिम ब्रदरहुड है और न्याय और निर्माण पार्टी जो लीबिया में है, इनके बीच में घनिष्ठ संबंध रहे हैं और इस न्याय और निर्माण पार्टी को तुर्की का समर्थन था। तो इसी कारण से जीएनए की बात करें तो जीएनए इस पार्टी के संपर्क में ज्यादा था, तो इसीलिए जीएनए के संपर्क में तुर्की मजबूती से लगा हुआ है। तो कहीं ना कहीं जो वैचारिक एक आपस में समानता है वो भी जीएनए और तुर्की को आपस में करीब लाती है। तुर्की की तरफ से एर्डोगन का प्रयास है कि अरब देशों में ऐसी सत्ता लाई जाए जो इस्लामिक मूल्यों पर आधारित है, जो एक तरह से मिस्र, सऊदी अरब और यूएई नहीं चाहते हैं। और लीबिया में तुर्की की मजबूती कहीं ना कहीं इस तरह के जो इस्लामिक मूल्य पर सत्ता केंद्र अरब देशों में बनाने का प्रयास है तुर्की को, उसकी मजबूती एक तरह से दिखाता है। तो ये कहीं ना कहीं अरब देशों में आने वाले समय में विवाद को और ज्यादा बढ़ाएगा। और ध्यान रखें, जीएनए में गठबंधन में जो भी अलग-अलग तत्व शामिल हैं उसमें इस्लामिक मूल्यों के आधार पर लीबिया में सत्ता चलनी चाहिए, वो काफी मजबूत है। तो हफ्तार के एक तरह से हारने के बाद या त्रिपोली में उनके कमजोर होने के बाद माना जा रहा है कि इस्लामिक मूल्यों के आधार पर जो जीएनए है वो लीबिया में सत्ता के बड़े केंद्र के रूप में धीरे-धीरे उभरेगा। और इसीलिए तुर्की की तरफ से जो समर्थन है वो बढ़ता जा रहा है। वो चाहे उनके विदेश मंत्री के दौरे की बात करें या रक्षा रूप में या सैन्य रूप में तुर्की की जो मदद लीबिया को दी गई है जीएनए समूह को। तो भविष्य में जो लीबिया है वो कहीं ना कहीं जो अरब देश हैं उनके बीच में एक बड़े संघर्ष के क्षेत्र के रूप में उभरेगा। उसी के साथ साथ ग्रीस और साइप्रस के द्वारा भी भूमध्य सागर का जो एक तरह से उत्तरी और पूर्वी क्षेत्र है वहां पर जो संसाधन है उनको उपयोग करने को लेकर तुर्की के साथ जो विवाद है वो बढ़ सकता है, क्योंकि लीबिया और तुर्की एक समुद्री सीमांकन क्षेत्र का समझौता नवंबर में कर चुके हैं। तो भविष्य के लिए ये क्षेत्र एक बड़े कह सकते हैं संघर्ष क्षेत्र के रूप में धीरे-धीरे मजबूत हो रहा है। इसी हमारी चर्चा के आधार पर एक मेंस का क्वेश्चन लिखिएगा। लीबिया संघर्ष में टर्की का बढ़ता प्रभाव भूमध्य सागर के क्षेत्र में भविष्य के टकराव के लिए जमीन तैयार कर रहा है, समीक्षा करें। तो आपको बताना है एक तरह से आप यहाँ पर डिस्कस कर सकते हैं कि किस तरह से तुर्की का प्रभाव यहाँ पर बढ़ रहा है। वो चाहे लीबिया की बात करें या सीरिया की हम बात करें, जहाँ पर उन्होंने अपने समर्थन दिया है, चाहे बशर अल असद के खिलाफ या यहाँ पर जनरल हफ्तार के खिलाफ जो जीएनए का समर्थन है। आप बता सकते हैं कि जो साइप्रस और ग्रीस के साथ उनका विवाद है, उत्तरी भूमध्य सागर की बात करें तो संसाधनों को लेकर एक तरह से जो लीबिया के साथ समझौता हुआ सीमा का, वो उनको मजबूत करता है। और यूएई, सऊदी अरब, मिस्र जो इस्लामी मूल्यों के आधार पर कठोर रूप में जो शासन है, जो तुर्की चाहता है, वो इस तरह की सत्ता नहीं चाहते हैं। तो अरब देश में वैचारिक जो एक तरह से मतभेद है वो भी उभर कर सामने आ रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर जो संघर्ष है वो भविष्य में बढ़ने की संभावनाएँ हैं। तो इसी आधार पर आपने क्वेश्चन को लिखने का प्रयास कीजिएगा। अभी नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं और ये इंटरनेशनल रिलेशन के संबंध में पेपर टू से, से आप जोड़ सकते हैं, इंडिया एंड इट्स नेबर्स, यानी जो बीता वर्ष है 2020 का, उसमें अगर हम देखें तो भारत और पड़ोसी देशों के बीच जो संबंध है और भारत के द्वारा किस रूप में काम किया जा रहा है। तो अगर हम देखें कोविड नाइन्टीन के बाद स्थितियाँ एक तरह से बदली हैं। भारत अगर हम देखें तो अमेरिका के बाद सबसे ज़्यादा दूसरे नंबर पर केस हमारे यहाँ है और अगर हम जी ट्वेंटी की अर्थव्यवस्थाओं में देखें तो सबसे ज़्यादा प्रभाव एक तरह से भारत पर भी पड़ा है। तो ये कोविड नाइन्टीन का एक प्रभाव रहा है। लेकिन इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो भारत दुनिया में दवा के सबसे बड़े उत्पादकों में से एक है, या वैक्सीन की अगर हम बात करें तो ये भी भारत को एक तरह से जो भी कोविड नाइन्टीन से प्रभावित देश हैं उनके साथ संबंध मजबूत करने के लिए एक तरह से एक आधार देते हैं। क्योंकि चाहे दवाओं की सप्लाई की बात करें, वैक्सीन के लिए अलग-अलग जो देश, खासतौर पर हमारे पड़ोस में अगर हम देश देखें, चाहे नेपाल की बात करें, भूटान है, श्रीलंका है, मालदीव है, बांग्लादेश है, वो एक तरह से भारत को कहीं ना कहीं देखते हैं। तो ये स्थिति भारत के लिए एक मजबूती उसे अपने जो पड़ोस है वहां पर उपलब्ध कराती है। भारत की तरफ से भी सार्क के जो देश हैं उनको समर्थन देने के लिए हमेशा प्रयास रहे हैं। आठ देशों का ये जो सार्क का समूह है, इसकी एक वर्चुअल जो मीटिंग है वो ऑर्गेनाइज की गई थी और वर्चुअल मीटिंग कोविड नाइन्टीन के बाद हुई थी, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एक तरह से कह सकते हैं कि प्रमुख रूप से उन्होंने इसमें भाग लिया और उनके द्वारा कोविड नाइन्टीन से राहत देने के लिए भारत की तरफ से 20 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मदद दी गई और एक वहां पर एक रिलीफ फंड जैसी एक कोष बनाया गया, जिससे कि दक्षिण एशिया के जो देश हैं, जिससे कि दक्षिण एशिया में जो देश हैं उनको सहायता दी जा सके कोविड नाइन्टीन में। इसी के साथ साथ भारत की कोशिश ये रही है कि भारतीय सेना की तरफ से हम देखें तो जो सार्क के देश हैं या इंडियन ओशियन रिम यानी हिंद महासागर क्षेत्र के जो देश हैं या द्वीप हैं, वहां पर भी सैन्य रूप से समर्थन दिया गया, यानी जो भी वहां पर चाहे मेडिकल सप्लाईज या अन्य तरह की आवश्यकताएं हैं उनके लिए हमारी नौसेना के द्वारा बड़े पैमाने पर मदद उपलब्ध कराई गई। इसी के साथ साथ विदेशों में जो भारतीय रह रहे हैं उनको भारत वापस लाने के लिए जो वंदे भारत कार्यक्रम था वो सफल रूप में सरकार ने चलाया। तो ये स्थितियां दिखाती हैं कि भविष्य के लिए जो भी चुनौतियां भारत उसके लिए कहीं ना कहीं तैयार है और पड़ोसी देशों को ऐसी जो विकट स्थिति कोविड 19 में उसमें समर्थन देना या उनको सहायता देना, उससे भी भारत एक तरह से पीछे नहीं रहा है। भारत ने तो समर्थन दिया ही है, चाइना ने भी दक्षिण एशिया के पार्ट पर आप देखें या हमारे जो पड़ोसी देश हैं वहां समर्थन बढ़ाकर अपना जो प्रभाव है वो बढ़ाने का पूरा एक तरह से प्रयास किया है। खासतौर पे अगर हम देखें तो सार्क के जो देश हैं उनमें अगर हम देखें तो भारत और भूटान दो को अगर हम छोड़ दें तो जितने भी हैं वो चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में शामिल हैं। तो ये जो चीन का बीआरआई का एक तरह से कार्यक्रम है उसमें सार्क के भारत और भूटान के अलावा जो छह देश हैं सभी शामिल हैं। तो उनके द्वारा एक तरह से हम देखें तो चीन के द्वारा इन छह देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर, आधारभूत ढांचा बनाने के लिए जो भी योजनाएं चल रही हैं उसमें इन देशों को काफी ऋण दिए गए हैं। तो चीन के द्वारा काफी बड़े पैमाने पर जो ऋण है उससे माफी देना या एक तरह से ऋण उपलब्ध कराना, जैसे पाकिस्तान को 1.4 अरब डॉलर का ऋण उपलब्ध कराया गया। इसी के साथ साथ मालदीव और श्रीलंका का जो ऋण है वो एक तरह से माफ किया गया। तो चीन की तरफ से भी प्रयास बढ़े हैं, लेकिन भारत के प्रयास भी रहे हैं जिससे कि हम जो हमारे पड़ोसी देश हैं वहां पर हमारी उपस्थिति मजबूती से बनी रहे। लद्दाख में अगर हम देखें तो चीन के द्वारा जिस तरह से प्रयास किया गया हमारे क्षेत्र को एक तरह से कब्जा करने का, तो लद्दाख से लेकर अगर हम अरुणाचल प्रदेश का पूरा इलाका देखें तो इस सीमा के क्षेत्र पर चीन की सेना का जमावड़ा बढ़ा है और भारत ने उसका एक तरह से डटकर सामना किया है। तो गलवान घाटी का जो एक तरह से इंसिडेंट हुआ तो उसके बाद से देखें स्थितियां थोड़ी सी खतरनाक हुई, लेकिन उसके बाद भी भारत को एक मालूम था कि कोविड नाइन्टीन जैसी स्थिति में कहीं ना कहीं अगर हम संयम बनाकर काम करेंगे तो इस तरह की जो सीमा विवाद है उनको बातचीत से और राजनीतिक आधार पर हल किया जा सकता है। तो ये भारत का एक प्रमुख आधार था। तो सैन्य रूप में हमने मजबूती से इसका विरोध किया, लेकिन राजनयिक और एक तरह से द्विपक्षीय रूप में जो भी इस तरह का सीमा विवाद है उसको हल करने का प्रयास भी जारी रखा। नेपाल के साथ अगर हम देखें तो हमारे संबंधों में ये जो वर्ष है एक निम्नतम स्तर पर जरूर चला गया। कारण था कि लिपुलेख तक का जो मार्ग है जो भारत के द्वारा खोला गया, उसके बाद नेपाल के द्वारा अपना संविधान संशोधन के माध्यम से जो उनके मैप में परिवर्तन किया गया, जो काला पानी क्षेत्र को उन्होंने अपने यहाँ दिखाया। तो ये सब स्थितियां भारत और नेपाल के संबंधों को जरूर कमजोर कर रही हैं, लेकिन केपी शर्मा ओली जो एक तरह से भारत विरोध बढ़ा रहे थे नेपाल में, वो एक तरह से कमजोर हुए हैं। तो ये स्थिति भारत के लिए कह सकते हैं लाभदायक है और भविष्य में वहां पर आर्थिक रूप में और जो भी वहां के संसाधन हैं उसको विकसित करने के लिए भारत की तरफ से जो मदद है, परियोजनाएं भारत जो संचालित कर रहा है, उनके आधार पर भारत नेपाल से संबंधों को जरूर मजबूती भविष्य में भी दे पाएगा। भारत पाकिस्तान के बीच में अगर हम देखें तो जो एलओसी का भाग है, नियंत्रण रेखा का, 2003 के बाद कह सकते हैं कि गोलाबारी की ये एक तरह से जो वहां पर आक्रामक स्थिति है वो सबसे ज्यादा खराब स्थिति में चली गई। उसके बाद भी एक तरह से भारत ने अपना वहां पर जो स्थिति उसको मजबूत रखा और किसी भी तरह से हमारे सीमा क्षेत्र में जो उनका विरोध हो सकता है वो करने के लिए हमने अपनी तरफ से सैन्य रूप में पूर्ण कार्रवाई की।
अगर एलएसी के पार्ट पर लद्दाख में स्थितियाँ चीन के साथ में खराब हैं तो एलओसी के पार्ट पर पाकिस्तान ने भी स्थितियों को खराब किया। तो यहाँ से भारत को एक सबक मिला कि भारत को किसी भी स्थिति में यानी डबल फ्रंट, यानी दो फ्रंट का जो युद्ध है वो करना पड़ सकता है, एक तरफ चीन और एक तरफ पाकिस्तान। तो ऐसी स्थिति के लिए हम कह सकते हैं कि हमको एक प्रारंभिक यहाँ पर एक अवसर मिला और जिसका हमने बखूबी सामना किया। टू फ्रंट जो वॉर है उसके लिए ये स्थितियाँ जो बन रही हैं वो भारत को एक तैयारी का एक मौका दे रही हैं कि अगर ऐसा भविष्य में होता है तो भारत इसका मुंहतोड़ जवाब दे। अगर हम अपनी विदेश नीति का पार्ट देखें तो दो प्रमुख एक तरह से सरकार ने लक्ष्य बना रखे हैं। पहला कि जो हमारा पड़ोस है उसको हमने सबसे ज्यादा महत्व दिया, यानी नेबरहुड फर्स्ट। और दूसरा अगर हम देखें सागर, यानी security and growth for all in the region. तो हिंद महासागर क्षेत्र में सभी को सुरक्षा और विकास की संभावना बन पाए, इन दो लक्ष्यों के लिए हमारी विदेश नीति प्रमुख रूप से संचालित की जा रही है। और इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से वर्चुअल रूप से जो कॉन्फ्रेंस की जा रही है, या अगर हम विदेश मंत्री एस जयशंकर की बात करें, उनके द्वारा अलग-अलग जगहों पर जो दौरे किए जा रहे हैं वो इसी एक तरह से कह सकते हैं कड़ी में प्रयास है। जहां तक हम बात करें अगर अपने पड़ोसी देशों में, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री के बीच में अगर हम देखें तो 17 दिसंबर को एक वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुआ। इसके माध्यम से कोशिश ये की गई कि जो भी एक तरह से सार्क के क्षेत्र में आपस में क्षेत्रीय एक तरह से जो परिवहन की सुविधाएँ हैं उनको विकसित करने के लिए जो प्रयास है उसको भारत मजबूत कर रहा है। इस कड़ी में अगर हम देखें तो बांग्लादेश के साथ जो रेलवे लाइन है वो कंप्लीट की गई है। इसी के साथ साथ जो मालदीव के साथ में एक तरह से फेरी सर्विस है, यानी केरल से मालदीव की तरफ जो नौका के माध्यम से एक तरह से फेरी सर्विस की पार्ट है उसको भारत ने शुरू किया है। तो ये भारत मालदीव के बीच में जो परिवहन की एक तरह से जो सुविधा नौका के माध्यम से है वो आधिकारिक रूप में शुरू कर दी गई है। तो ये एक महत्वपूर्ण कड़ी है मालदीव से संबंधों को मजबूत करने में। भारत की तरफ से कोशिश ये है कि श्रीलंका और हिंद महासागर के अन्य जो देश हैं, जैसे अगर हम सेशल्स की बात करें या कोमोरोस की बात करें, तो इनके साथ हमारे संबंध मजबूत हुए हैं। कोविड नाइन्टीन में जो भी मेडिकल की सहायता या अन्य तरह की जो मदद है वो भारत ने बड़े पैमाने पर इन द्वीपीय देशों को उपलब्ध कराई है। तो ये भविष्य के लिए हमें एक मजबूत आधार देते हैं हिंद महासागर। अगर हम हिंद महासागर क्षेत्र में देखें तो पहले भारत को लगता था कि अगर बड़ी शक्तियाँ यहाँ प्रवेश करेंगी तो वो उसकी सुरक्षा के लिए बहुत मजबूत नहीं है, लेकिन अब चीन को अगर काउंटर करना है तो भारत का एक यहाँ पर एक पक्ष ये भी है कि जो बड़ी शक्तियाँ अगर वो यहाँ प्रवेश कर रही हैं और उनका भारत के साथ संबंध मजबूत है तो उनको एंट्री करने दिया जाए। जैसे अगर हम देखें तो मालदीव के साथ एक तरह से अमेरिका के जो संबंध हैं वो मजबूती से आगे बढ़ रहे हैं। तो अमेरिका के द्वारा जो मिलेनियम चैलेंज कॉरपोरेशन एक प्रोग्राम एमसीसी चल रहा है, उस प्रोजेक्ट में अफगानिस्तान, भूटान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश ये सभी एक तरह से स्थान पा सकते हैं। तो इसके लिए अमेरिका अगर प्रयास कर रहा है तो भारत उसमें विरोध नहीं कर रहा है, समर्थन कर रहा है, क्योंकि चीन को काउंटर करने के लिए ये प्रयास एक महत्वपूर्ण कड़ी हो सकते हैं। और एक लास्ट हिस्सा अगर हम देखें तो इंडो पैसिफिक, जो एक तरह से वर्तमान में अमेरिका के द्वारा प्रमुख रूप से अपनी जो जियो स्ट्रेटजी है उसमें आगे बढ़ाया जा रहा है। तो इंडो पैसिफिक में भारत ने अपना जो रोल है वो बढ़ाया है। तो इंडो पैसिफिक में जो क्वाड ग्रुप है, जिसमें एक तरह से भारत के साथ साथ देखें तो जापान, ऑस्ट्रेलिया और साथ साथ यूएसए शामिल है, तो उनके बीच में आपस में जो सैन्य भागीदारी है वो बढ़ी है। तो ये मजबूती दिखाती है कि कहीं ना कहीं हिंद महासागर का क्षेत्र और पैसिफिक यानी इंडो पैसिफिक, यहाँ पर भारत की जो स्थिति है वो मजबूत हो रही है, खासतौर पर अगर हम देखें क्वाड के मजबूती के बाद से। और भविष्य में भारत की कोशिश यह है कि इस समूह में इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी उनको भी शामिल किया जाए। तो ऐसी स्थिति में हिंद महासागर में भारत के लिए मजबूती और ज्यादा होगी। चीन की स्थिति एक तरह से नियंत्रित होगी, जिसको वो प्रसारित करने का लगातार प्रयास करता रहा है। अंतिम रूप में देखें तो भारत अपने पड़ोसी देशों से संबंध को प्रमुख वरीयता दे रहा है और कोशिश उसकी ये है कि जो भी अगर सैन्य तनाव है तो उसको दूर करने के लिए राजनयिक आधार पर और द्विपक्षीय बैठकें करके ही उनको हल किया जाए। ये भारत के लिए हमेशा एक आधार रहा है और अगर सैन्य आवश्यकताएं हैं तो उसके लिए भारत सैन्य कार्रवाई करने के लिए भी तैयार है, लेकिन इस तरह से जो राजनयिक और द्विपक्षीय मामलों के आधार पर है बैठकें करके उनके आधार पर जो भी मसले हैं, जो भी मुद्दे हैं, चाहे सीमा विवाद के हों या अन्य तरह की बातें, उनको हल करने का भारत का हमेशा प्रयास रहेगा और आने वाले वर्ष में भी इस तरह की नीतियां भारत सरकार की तरफ से संचालित होती रहेंगी। आगे अपने प्रीलिम्स के कुछ क्वेश्चन पर आते हैं। तो पहला हम देखें, यहाँ पर न्यूज देखें तो दो इंजीनियरिंग कॉलेज उनको ब्लैकलिस्टेड कर दिया गया है एनएएसी यानी national assessment and accreditation council, राष्ट्रीय मूल्यांकन एवं प्रत्यायन परिषद। तो ये देखिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी, उसका एक तरह से स्वायत्त संस्थान है। तो एक पॉइंट आप ये ध्यान रखें, तो ऑटोनॉमस संस्थान है यूजीसी के अंतर्गत। तो एनएईसी एनएएसी के संबंध में आप कुछ यहाँ पर तथ्य देखें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में यूजीसी के स्वायत्त संस्थान के रूप में की गई। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु में। और ध्यान रखें इसका एक तरह से प्रमुख रूप से इसको ऑब्जेक्टिव क्या है, उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि जो उच्च शिक्षा है, हायर एजुकेशन, उसमें गुणवत्ता क्वालिटी को एक तरह से ये बनाकर रखे, ये इसका प्रमुख काम है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 उसकी एक तरह से एक सिफारिश है, उसके आधार पर एक स्वतंत्र राष्ट्रीय मान्यता एजेंसी की स्थापना की बात की गई थी और उसी को आधार बनाकर आगे चलकर उन्नीस सौ चौरानवे में एनएएसी का एक तरह से गठन किया गया। एनएएसी के कार्य की बात करें तो दो संस्थाएं इसके कार्य को संचालित करती हैं, सामान्य परिषद यानी जनरल काउंसिल और दूसरा कार्यकारी समिति यानी एग्जीक्यूटिव कमेटी। तो ये दो एक तरह से जो संस्थाएं हैं वो एनएएसी का प्रमुख रूप से कार्य करती हैं। यूजीसी का जो अध्यक्ष होता है वो सामान्य परिषद का अध्यक्ष होता है और ध्यान रखें जो सामान्य परिषद का अध्यक्ष होगा वो नामित करता है किसका, कार्यकारी समिति के अध्यक्ष को। तो ये प्रक्रिया एक तरह से होती है। तो ये दोनों संस्थाएं आप ध्यान रखें ये एनएएसी में कार्य करने के लिए प्रमुख रूप से उपयोग की जाती हैं। तो इसी एनएएसी के संबंध में हमारा प्री का क्वेश्चन है।
एनएसी के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। यह उच्च शिक्षण संस्थानों में मूल्यांकन तथा प्रत्यायन को संचालित करता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा देखें, यह शिक्षा मंत्रालय के अधीन कार्य करने वाला संस्थान है। तो ध्यान रखें, ये शिक्षा मंत्रालय नहीं, ये किसके अधीन है? ये एक तरह से स्वायत्त संस्था है। और किसके एक तरह से यूजीसी। तो यूजीसी के अंडर में एक ऑटोनोमस स्वायत्त संस्था है, न कि शिक्षा मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। तो पहला सही है, दूसरा गलत है, आंसर आपका ए केवल एक सत्य है। नेक्स्ट न्यूज देखें तो ये एक नई प्रजाति पूर्वी घाट के क्षेत्र में मिली है। अगर हम सनरोज की बात करें तो सनरोज की ये एक नई प्रजाति जिसका नाम क्या है, पोर्टोलेका लालजी। तो ये एक तरह से डिस्कवर की गई है। कहां पर? ये आंध्र प्रदेश में प्रकाशम जिले में इसको खोजा गया है। तो इसी के संबंध में हमारा प्री का क्वेश्चन है, पोर्टोलेसा लालजी निम्न में से किस कारण से चर्चा में था? तो यहां पर आंसर क्या होगा? आंसर आपका सी, यह जंगली सनरोज की नई प्रजाति है जिसे पूर्वी घाट में खोजा गया है। ध्यान रखें, ज्यादातर हम पश्चिमी घाट के संबंध में सुनते हैं, ये पूर्वी घाट का इलाका है आंध्र प्रदेश में प्रकाशम जिले में, वहां पर सनरोज की यह नई प्रजाति खोजी गई है। तो आंसर आपका सी। यहां पर अब देखें तो माली में फ्रांस की जो सेना एक तरह से ऑपरेशन बरखान के अंतर्गत रखी गई है, जिससे कि माली में जो चरमपंथी समूह है उनके खिलाफ एक तरह से जो विद्रोह है माली सरकार का वो रोका जा सके। तो वहां पर फ्रेंच सैनिक के द्वारा ही अपने सैनिकों की हत्या का मामला सामने आया है अल्कोहल के प्रभाव में। तो यहाँ पर हम ऑपरेशन बरखान उसके संबंध में आपको यहाँ पर प्री का क्वेश्चन दे रहे हैं। आप ध्यान रखें, ऑपरेशन बरखान की अगर हम बात करें तो जो साहेल का इलाका है, प्रमुख रूप से Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger और साथ साथ चाड की बात करें, इन क्षेत्रों में एक तरह से जो चरमपंथी तत्व हैं उनके खिलाफ कार्य करने के लिए ऑपरेशन बरखान एक तरह से लॉन्च किया गया है और प्रमुख रूप से फ्रांस के द्वारा यहां पर एक तरह से काम किया जा रहा है। तो ये एक तरह से ऑपरेशन बरखान के संबंध में है। तो इसी कड़ी में हम देखें तो प्री का क्वेश्चन, ऑपरेशन बरखान का संबंध निम्न में से किससे है? साहेल क्षेत्र में उग्रवादियों के खिलाफ फ्रांस की सेनाओं के द्वारा किया जा रहा सैन्य ऑपरेशन। तो आंसर आपका क्या है? डी। नेक्स्ट न्यूज को देखें तो यहाँ पर एक तरह से एक न्यूज है कि ब्रॉन्जेस यानी जो कांस्य एक तरह से युग है उसमें अगर हम देखें 3000 से अगर हम 1200 ईसा पूर्व की बात करें तो यहाँ पर माना जा रहा है कि जैसे भारत में जो प्रमुख रूप से मसालों में जैसे हल्दी की बात करें और साथ साथ फलों में अगर हम केले की बात करें तो इनका उपयोग भूमध्य सागर के जो क्षेत्र है वहां पर आज से लगभग 3000 साल पहले होने के प्रमाण मिले हैं। तो ये एक तरह से ब्रॉन्ज एज या जो कांस्य युग है उसके संबंध में हम आपको यहाँ पर प्री का क्वेश्चन दे रहे हैं। एशिया से मसाले और केले जैसे फल भूमध्य सागरीय क्षेत्र में 3000 वर्ष पूर्व पहुंच चुके थे। सही स्टेटमेंट है, अभी हमने देखा जो खोज में एक तरह से साबित हुआ है। कांस्य युग तीन चरणों के प्राचीन इतिहास का अंतिम भाग है। देखिए यहां पर अगर हम देखें तो तीन जो पार्ट है उसमें पहले पाषाण आता है, उसके बाद एक तरह से आपका कांस्य युगीन आ जाता है। और तीसरे पार्ट पर अगर हम देखें तो एक तरह से लोहे से संबंधित है। तो ये एक तरह से आपका जो स्टोन एज, उसके बाद आपका ब्रॉन्ज एज, फिर आपका आयरन। तो ये जो तीसरा कहा जा रहा है कि अंतिम है तो कांस्य मध्य में है, न कि अंतिम। तो इसीलिए ये कहा जा रहा है कि प्राचीन इतिहास का अंतिम भाग है तो मध्य भाग है पाषाण और जो लौह एक तरह से युग है उसके बीच में, तो अंतिम नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा गलत है। आंसर आपका ए केवल एक सत्य है। नेक्स्ट उनको देखें तो nano micelles using nano particle for cancer treatment. तो यहां अगर हम देखें तो नैनो माइसेल्स की अगर हम बात करें तो सिंपल सा स्फेरिकल रूप में एक तरह से ये होते हैं, और भी शेप में जैसे आपका सिलेंड्रिकल यानी एक तरह से बेलनाकार भी हो सकते हैं। सामान्य रूप से इनको एक तरह से एक गोले के रूप में, स्फीयर के रूप में बनाया जाता है। और इनकी जो बाहरी सरफेस है वो ऐसे तत्वों से होती है जो पानी में आसानी से घुलनशील होते हैं, और अंदरूनी जो भाग होता है वो ऐसी दवा रखी जाती है जो एक तरह से पानी में आसानी से घुलनशील नहीं है। कोई दवा या कोई मेडिसिन हम मान लीजिए कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए, किसी ट्यूमर के ट्रीटमेंट के लिए उपयोग कर रहे हैं, तो वो एक तरह से क्या है उस टारगेट जगह पर पहुंच सकती है। तो माना जाता है कि इस तरह से नैनोमाइसल्स के माध्यम से जो दवाओं को कैंसर जैसी बीमारियों में उपयोग किया जा रहा है, दवाओं की जो क्वालिटी है लंबे समय तक बनी रहती है और शरीर पर एक तरह से जो नकारात्मक प्रभाव होता है, जो साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे अगर हम देखें तो कीमोथेरेपी अगर कैंसर के मरीज को की जाती है तो उससे उसके शरीर की जो स्वस्थ कोशिकाएं उनको भी नुकसान होता है। तो ये नैनोमाइसल्स के उपयोग से कम हो जाता है। तो ये एक तरह से इसके प्रमुख उपयोग हैं। तो इसी के आधार पर एक तरह से हम आपको प्री का क्वेश्चन दे रहे हैं। नैनोमिसल्स के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। नैनोमिसल्स के भीतर हाइड्रोफोबिक सामग्री पानी में हाइड्रोफोबिक दवाओं के घुलनशीलता की सुविधा देती है। देखिए हाइड्रोफोबिक का एक तरह से मतलब होता है कि अंदर जो, देखिए हाइड्रोफोबिक सामग्री का मतलब है कि नैनोमिसल्स के अंदर जो भाग है वो पानी में घुलनशील नहीं है। तो कोई दवा अगर पानी में घुलनशील नहीं है तो उसको आप कैसे शरीर के अंदर एक तरह से जहां पर आपको उसको पहुंचाना है पहुंचाएंगे। तो बाहरी जो भाग होता है वो पानी में घुलनशील होता है। तो बाहरी हिस्सा है वो एक तरह से क्या है, पानी में घुलनशील ऐसे तत्वों का होता है। अंदरूनी भाग हाइड्रोफोबिक यानी जो एक तरह से पानी में घुलनशील नहीं है उनके बना होता है, जो प्रमुख रूप से दवा का हिस्सा होता है। तो पहला पॉइंट आपका सही है। दूसरा, इस तरह की दवा का उपयोग करने से शरीर पर किसी भी तरह का विषाक्तता या टॉक्सिक इफेक्ट है वो नहीं हो पाता है। तो न्यूनतम होता है, पूर्ण रूप से समाप्त नहीं होता है, लेकिन अन्य दवाएं जो दी जाती हैं सीधे तौर पर उनकी तुलना में न्यूनतम जरूर होता है। तो दूसरा स्टेटमेंट सही है। तीसरा, दवा के खराब अतिरिक्त प्रभाव यानी जो साइड इफेक्ट है उनको भी न्यूनतम करने में मदद करता है। और लास्ट, दवा की क्रमिक गुणवत्ता में अधिक कमी नहीं होती, यानी लंबे समय तक दवा का जो उपयोग है वो किया जा सकता है शरीर के अंदर, क्रमिक रूप से इसकी क्वालिटी में बहुत कमी नहीं आती है। तो ये चारों स्टेटमेंट यहाँ पर नैनोमिसल्स का जो उपयोग एक टारगेटेड पार्ट पर बीमारी के इलाज के लिए शरीर में किया जाता है दवा को पहुंचाने के लिए, उसके संबंध में सही है। तो आंसर आपका डी। तो ये हमारा 27 दिसंबर 2020 का समाचार विश्लेषण था। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। प्री और मेंस के जो क्वेश्चन आपको दिए गए उनकी आप प्रैक्टिस करें।
BYJU'S government exam prep channel को आप बेहद पसंद कर रहे हैं। अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.